असलाम अलेकूम वेल्कम बैक टू माई यूटूब चैनल अपना अपना व्लॉग में आपका स्वागत है आज हम बना रहे हैं रेड चिकन देखिए इसमें यह सब हम पीसेंगे काजू बदाम और गरी का पेस्ट बनाएंगे और चिकन को अच्छे से वाश कर लिया है इसमें एक चमच लसन उद्र का पेस्ट डाला है लाल मिर्ची पॉडर डाली है दनिया पॉडर डाले है करीब दो चमच और यह करम मसाला पॉडर डाले है इसके बाद जो हमने आपको शुरू में दिखा आय था काजू बदाम गरी का पेस्ट बनाके वह हम इसमें डाल रहे हैं और इसमें ने दॉर का लेंगे डेलो के हर्युशन होगी इसको मिक्स करेंगे रहा है थोड़ों के डाले कांप्ति इसको मिक्स कर लिएर जांगे में मिक्स हो जाएगा तो इसको άकर्श कारी नहीं यह मैंने सको रखिया दे बना में तरी ठाकी यह झाल नच्चा लगग जाओ भना मिताना सबस्का जटल कि कॉाओवे जपिया दिए TV काल भी कला Aud uh यहा लगवी की जब स्टम में ट्पिया च। तरूम मैं एएजर त सकते होती हमग मैं शूम के करें रहा है हुष। जया कोगी जात रंग जात रंग हुष हुष कर दो हुष झाले टुब झाले रख़ा अबजब में तुब झाले में झाले को टूब है जाओारो टूज़ जाले कि लूब सबादा शन्तिटा बपादा सकाते झाले कि अपलता कि एंग तुब है। सुछ। अब बब बढ़ कर दो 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 कर सकता है पुज़ कि लिए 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 को जो सकता है प्रूज़ को कि अन्यों करदा है कि अन्यों कि अन्यों कि भून अंप हम हमारा मसाला और गोश्ट कुब अच्छे से भून गया है देख लीजिए एकदम रेडी है जितना मसाला भूनेंगे उतना अच्छा बनेगा अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे आपको जितना ग्रेवी आपको चाहिए उस सबसे पानी डालेंगे क्योंकि सालन है तो थोड़ा भुतला रहेगा घानी में अच्छा रहेगा इसको तो रेडियो के साथ नान के साथ घर की रोटी के साथ जैसे आपको अच्छे लगए विससे आपखा सकते हैं आप हमारा रेडियो गया है माशालला कितना अच्छा लग रहा है हम इसमें उपासे धनिया डालेंगे गानिश के लिए और इसको थोदर पकाएंगे फिर रेडी ठूसाफ कर देंगे हमारा वीडियो कैसे लगा बताईए लाइक कीजे शेयर कीजे सब्सक्राइब कीजे मेरे चैनल को और ज़्याद से ज़्याद सपोर्ट करिए और ज़्याद वाच करिए दूआ में याद रखिया लाफ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में